नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। Bulletin की शुरुआत करेंगे बड़ी और अहम खबरों के साथ। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में हुए umesh pal हत्याकांड में शामिल शूटर विजय उर्फ उस्मान और पुलिस के बीच सुबह ही मुठभेड़ हुई और कोंधियारा इलाके के लालपुर में ही पुलिस और बदमाश के बीच गोलियां चली है। पुलिस के अनुसार बताया जा रहा है कि शूटर विजय को गोली लगने के बाद अस्पताल में भर्ती कराने के लिए पुलिस पहुंची और जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। शूटर विजय उर्फ उस्मान पर पचास हजार का इनाम भी रखा गया था। तो प्रयागराज से आपको खबर बता रहे हैं जहां पर umesh pal हत्याकांड में नया मोड़ सामने आया है। तो हत्याकांड में शामिल शूटर और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई, जिसके बाद बता दें आपको कि विजय उर्फ उस्मान पर पचास हजार का इनाम था, जिसको अब पुलिस के द्वारा ढेर कर दिया गया है। अस्पताल में भर्ती कराने के लिए पुलिस पहुंची थी, जहां डॉक्टरों ने उसे अब मृत भी घोषित कर दिया। तो प्रयागराज से आपको खबर बता रहे हैं, जहां पर बता दें आपको प्रयागराज में हुए umesh pal हत्याकांड में शामिल शूटर विजय उर्फ उस्मान और पुलिस के बीच मुठभेड़ हो गई और कोंधियारा इलाके के लालपुर में ही पुलिस और बदमाशों के बीच ताबड़तोड़ गोलियां चली हैं। और पुलिस के अनुसार बताया जा रहा है कि शूटर विजय को गोली लगने के बाद अस्पताल में भी भर्ती कराया गया था। और इसके साथ ही आपको बता दें जहां पर अस्पताल में ही डॉक्टरों के द्वारा आरोपी को मृत घोषित कर दिया गया और शूटर विजय उर्फ उस्मान पर पचास हजार का इनाम भी था। पुलिस को काफी दिनों से तलाश थी, जिसके बाद तलाश खत्म हुई और अब आरोपी को ढेर कर दिया गया। और इसी खबर पर हमारे साथ लखनऊ से हमारे सहयोगी राजकिशोर वर्मा हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। तो राजकिशोर, जिस तरह से जानकारी सामने आ रही है कि umesh pal हत्याकांड में दूसरा शूटर उस्मान पुलिस मुठभेड़ में ढेर हो गया है, अभी की क्या अपडेट चल रही है?
जी बिल्कुल, बता दें umesh pal हत्याकांड को लेकर आठ दिन हुए हैं और उसको लेकर पुलिस लगातार जो आरोपी हैं उन पर कार्रवाई कर रही है। जहां बीते दिन सात दिन पहले उस्मान ने उस्मान चौधरी को गोली मारा गया था, जहां पर पहले एनकाउंटर किया गया था, वहीं दूसरा एनकाउंटर अब आज छह फरवरी को किया गया है, छह मार्च को किया गया है, जो सुबह के चार या पांच के बीच में किया गया, जिसमें जो सिपाही है नरेंद्र को भी गोली लगी है। और उसके बाद जहां पर उसको लेकर अस्पताल लेके गए थे, जहां एस आर एम अस्पताल में उसको मृत घोषित कर दिया गया। हम बता दें कि उमेश की हत्या को लेकर जो शूटिंग की गई थी, जिसमें मुख्य आरोपी के तौर पर उस उस्मान को देखा जा रहा था और उसके साथ साथ जो अरबाज थे, जो अरबाज को पहले से पहले ही गोली में ढेर कर दिया गया था और आज उस्मान को भी मार दिया गया।
जी
हालांकि उनके ऊपर पचास हजार का इनाम भी रखा गया था और उस इनाम पे कहीं ना कहीं देखते हुए भी कहीं ना कहीं जो लोगों की सतर्कता थी और बताया जा रहा है कि जो उस्मान थे वो आ, उस्मान जो थे वो आतिक गैंग के साथ शूटर थे।
जी जी राजकिशोर, अगर हम उस वारदात की बात करें तो जानकारी ये सामने आई थी कि जब ये हत्या हुई, जब ये वारदात को अंजाम दिया गया, तब जो आरोपी था उस्मान, वो वही दुकान पर सामान लेने का नाटक कर रहा था और उसके बाद पहली फायरिंग उस्मान ने ही की थी।
जी जी बिल्कुल, बता दें कि अतीक गैंग का ये साफ शूटर था। जो उस्मान जो था वो वहां पर मौके पर वारदात पर पहले से ही मौजूद था और वहां पर उसने एक दुकान में रेती के तौर पर वहां पर बैठकर वो पहले से ही षड्यंत्र के तौर पर वहां पर बैठकर दुकान से खरीदारी कर रहा था।
जी
जैसे ही वहां पर मौके पर गाड़ी पहुंचती है, umesh pal के जो हत्यारे थे वो उन पर शिनाख्त करके पहले से ही बैठे हुए थे और मौके पर देखते ही पहली गोली जो थी वो उस्मान ने चलाई थी, जिसमें गोली लगते ही वहां पर जो शूट गनर था वो गिर गया। उसके बाद umesh pal को गोली लगने के बाद वहां पर और भी आरोपी जो उनके गिरोह था उसमें सात लोग शामिल थे लगभग, और सभी ने ताबड़तोड़ फायरिंग करना शुरू कर दिया था, जिसमें आज मौके पर पुलिस ने सुबह चार से पांच के बीच में मौके पर पुलिस ने उस्मान को आज शूट आउट में ढेर कर दिया।
बिल्कुल
जहां पर मौके पुलिस अस्पताल लेके गई, जो एस आर एन अस्पताल लेके गई, वहां पर उसकी मौत की पुष्टि की गई है। जी
जी बिल्कुल राजकिशोर, जिस तरह से जानकारी ये भी सामने आ रही है कि पुलिस को काफी दिनों से आरोपी की तलाश थी, तो क्या गुप्त सूचना के आधार पर आरोपी को आज शूट किया गया है? किस तरह से ये घटनाक्रम दिया है?
जी बिल्कुल, बता दें कि जिस दिन ये घटना होती, घटना के बाद ही प्रयागराज पुलिस के साथ साथ लखनऊ की कई सारे फोर्सों को इस पर लगाया गया था और इनकी दाबिश दी जा रही थी, जिसमें पहले बीते दिन अभी पहले इनकाउंटर में अरबाज को ढेर करने के बाद उस्मान की बारी थी, जो जो कि मुख्य आरोपी भी देखा जा रहा था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो पहले से ही कैमरे में भी नजर आया था और वहीं उसको लेकर सरकार ने इस पर इनाम भी रखा था, जिसमें पचास हजार की इनाम भी रखकर और कहीं ना कहीं उनकी जो सूचना मिली और उसके बाद उसको मुख्य आरोपी को भी पकड़ लिया गया और बाकी की भी दाबिश दी जा रही है।
जी
वहीं हम बता दें, umesh pal हत्याकांड मामले को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी सदन में कहा था कि जो आरोपी है उनको मिट्टी में मिला दिया जाएगा, चाहे वो कोई भी हो।
बिल्कुल
कहीं ना कहीं देखा जा रहा था जो जिस तरीके से लगातार पुलिस की दाबिश दी जा रही है उसको सफलता मिल रही है और ऐसे में अब जो चार पांच शूटर बचे हैं उन पर भी हो सकता है जल्द ही उन पर भी कार्रवाई की जाए और उन, उनको भी मुठभेड़ में ढेर कर दिया जाए।
आ, बिल्कुल राजकिशोर, मैं आखिरी सवाल आपसे लेना चाहूंगी कि मुठभेड़ में एक सिपाही नरेंद्र को भी गोली लगी है, उनकी हालत अब किस तरह से बताई जा रही है?
जी बिल्कुल, बता दें कि सिपाही नरेंद्र को जो गोली लगी है वो उस्मान के जरिए लगी है और कहीं ना कहीं उसकी जो हालत है वो अभी पहले से ठीक बताई जा रही है। अभी तो फिलहाल उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया और, और उस पर उसका इलाज किया जा रहा है। मौके पर वहां के जो अधिकारी हैं वो मौजूद हैं और पूरा जायजा ले रहे हैं।
जी
वहीं इसको लेकर, इस घटना को लेकर कहीं ना कहीं पूरे प्रदेश में जो एक माहौल बिगड़ गया था वो अभी कहीं ना कहीं जो आरोपियों को लेकर एक एक बड़ी घटना को देखा जा रहा था वो उस पर अब कहीं ना कहीं दाबिश देकर उन सभी आरोपियों पर की तलाश की जा रही है।
जी राजकुमार, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अहम जानकारी देने के लिए। तो प्रयागराज में हुए umesh pal हत्याकांड में शामिल शूटर विजय उर्फ उस्मान और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें आपको बता दें कि एक सिपाही की भी हालत बताई जा रही है गंभीर है और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों ने बता दें आपको कि आरोपी को, जो शूटर था, उसे मृत घोषित कर दिया, जिस पर पचास हजार रुपए का इनाम था। चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। डोईवाला विकास खंड अंतर्गत लाल पत्तड़ में साई राम संगठन के बैनर तले अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कार्यक्रम आयोजित किया गया। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष आठ मार्च को मनाया जाता है और इस साल ही आठ मार्च को होली का पर्व भी होने से महिला दिवस का कार्यक्रम दो दिन पूर्व आयोजित किया गया। और महिला दिवस पूरी दुनिया में ही मनाया जाता है और आजकल होली पर्व की धूम भी चारों तरफ दिखाई दे रही है। डोईवाला, रायवाला, रानी पोखरी और इसके साथ ही छिदरवाला और माजरी, मारखन ग्रांट आदि क्षेत्रों में भी कई कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं, जिसमें महिलाओं को सम्मानित किया गया है।
उनका बड़ा बड़ा बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहती हूँ कि वो महिलाओं को आर्थिक रूप से भी स्वावलंब बनाने के लिए आ, अपना समय दे रही हैं और उनको आ, एक अच्छा रास्ता दिखा रही हैं। मैं आप लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। आज सरकार ने महिलाओं को आ, बताना चाहूँगी, हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री, युवा मुख्यमंत्री आदरणीय श्री धामी जी ने महिलाओं को जो रोजगार में उत्तराखंड के अंदर जो तीस परसेंट का स्थैतिक आरक्षण दिया है, वो महिलाओं के लिए बहुत ही एक मील का पत्थर साबित होगा। जहां महिलाओं को दूर दराज की महिलाओं को आगे आने का अवसर नहीं मिलता था, आज वो महिलाएं हर प्रति प्रतियोगिता में प्रतिभाग कर सकती हैं और आरक्षण का लाभ उनको मिलेगा।
रायवाला में भी होली मिलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व मुख्यमंत्री और गढ़वाल सांसद तीरथ सिंह रावत शामिल हुए हैं। और हरिपुर कला के स्थानीय बैकलेट हॉल में ही ग्राम प्रधान गीतांजलि और इसके साथ ही जखमोला द्वारा आयोजित होली मिलन कार्यक्रम में स्थानीय कलाकारों द्वारा पारंपरिक होली मिलन और गीतों का और नाच गानों के साथ ही राधा कृष्ण, शिव पार्वती की झांकियों ने कार्यक्रम में मौजूद लोगों का खूब मनोरंजन किया है। और कार्यक्रम के अंत में ही मौजूद सभी ने फूलों की होली खेली है और एक दूसरे को होली की बधाइयां भी दी है।
पौड़ी में ही वनाग्नि के अपना विकराल रूप दिखाना शुरू कर दिया है। यहां पर चौमासू धार और इसके साथ ही घियानी गांव में जंगलों में ही भीषण आग लग गई और आवासीय भवनों के करीब भी ये आग पहुंच गई। ग्रामीणों ने ही वनाग्नि के सूचना प्रशासन को दी और इसके साथ ही उप जिलाधिकारी सतपुली संदीप कुमार भी मौके के लिए रवाना हुए थे और काफी मशक्कत के बाद ही वनाग्नि पर काबू पाया गया है, जो सोलर प्लांट और ग्रामीणों के खेतों तक आग की लपटें आ पहुंची थी। उप जिलाधिकारी ने बताया है कि उन्होंने ग्रामीणों से भी अपील की है कि कोई भी व्यक्ति जंगलों में आग लगाए पाया गया तो उसकी सूचना प्रशासन को दी जाए और प्रशासन उक्त व्यक्ति के विरुद्ध प्राथमिक कार्रवाई करेगा।
आज लगभग एक बजे हमें आ, हमारे संज्ञान में आया कि चौमासू धार गांव तथा दिहाड़ी गांव में कहीं पर फॉरेस्ट फायर का इंसिडेंट हुआ है। तभी तुरंत हमने रेवेन्यू टीम को तथा जो हमारी एफ आर ओ हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तथा जो हमारी टोटल I R S team है उसको एक्टिवेट किया गया। तुरंत ही मौके पर पहुंचे। अभी आग पर पूर्ण रूप से कंट्रोल कर लिया गया है, जिसमें जो ग्रामीण हैं उन्होंने काफ़ी अच्छी भूमिका निभाई है। इसके साथ ही मैं अपनी समस्त क्षेत्रीय जनता से आग्रह करता हूँ कि अगर कोई भी व्यक्ति आपको आग लगाते हुए दिखता है या पाया जाता है तो तुरंत उसकी सूचना तहसील मुख्यालय या जिला मुख्यालय या अपने क्षेत्रीय पटवारी को अवश्य दें, ताकि उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सके।
दिनेशपुर नगर पंचायत अध्यक्ष सीमा और सरकार की आवास पर आयोजित बंगाली महासभा का एक दिवसीय प्रथम वार्षिक अधिवेशन का आयोजन किया गया। और इसके साथ ही आपको बता दें कि इस दौरान जिले के अलावा उत्तर प्रदेश में भी तमाम बंगाली जनप्रतिनिधि अधिवेशन में शामिल हुए हैं। अधिवेशन का शुभारंभ बतौर मुख्य अतिथि पूर्व कैबिनेट मंत्री और विधायक अरविंद पांडे, नगर पंचायत अध्यक्ष सीमा सरकार और इसके साथ ही शक्ति फार्म नगर पंचायत अध्यक्ष सुनील विश्वास और इसके साथ ही कार्यक्रम का अध्यक्ष रहे कर रहे हैं और महासभा के अध्यक्ष राजकुमार शाह और तमाम जनप्रतिनिधियों ने संयुक्त रूप से ही नेताजी सुभाष चंद्र बोस, रविंद्र टैगोर आदि महान क्रांतिवीरों को दीप जलाकर किया है। पौड़ी जिले की ही चौबट्टा खाल विधानसभा के अंतर्गत बीरोखाल तहसील के बैजरो बाजार के समीप पिछले दो दिन तीन दिन से ही जंगल में आग देखने को मिल रही है, जिसके कारण अमूल्य वन संपदा जलकर खाक होती नजर आ रही है। वहीं जंगल में आग के कारण जहां जंगली जानवरों को भी खतरा बना हुआ है, तो वहीं पालतू जानवरों के लिए भी चारापति की समस्या होना तय माना जा रहा है। और ऐसे में यदि जल्द जंगलों को सुलगने से ना रोका गया तो फायर सीजन शुरू होते ही सुलग रहे जंगलों और उसमें वन्य जीवों के प्राणों पर संकट मानव वन्यजीव संघर्ष की घटनाओं को बढ़ाने में कारक बन सकता है। स्थानीय लोगों का कहना है कि जंगलों में लग रही आग की घटनाओं का संज्ञान लेते हुए विभाग को ठोस कदम उठाने चाहिए। उन्होंने कहा कि सर्दियों में बारिश और बर्फबारी कम मात्रा में हुई है, जिस पर जंगलों को हो रहा नुकसान किसी आपदा से कम नहीं होगा।
पहाड़ों में जो आग लगने की घटनाएं हैं वो आजकल दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं और जो एक सोचनीय विषय है। अमूमन ऐसी घटनाएं जो मई जून में देखी जाती थी वो इस बार मार्च के शुरुआत में ही देखी जा रही है, जो कि आने वाले समय में एक बड़ी आपदा का संकेत मुझे लगता है, क्योंकि जंगलों में आग लगने के कारण आने वाले समय में जो पेयजल का संकट है वो गहराने वाला है और साथ ही जो पालतू जानवर है उनके लिए चारे की बहुत बड़ी दिक्कत आने वाली है।
फिरोजाबाद के थाना लाइनपार क्षेत्र के गांव दतोजी में चचेरे भाइयों के दो पक्षों में जमकर लाठी डंडे चले हैं, जिसमें दो महिलाएं सहित सात लोग लहूलुहान हो गए हैं। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों का मेडिकल परीक्षण कराकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। मामला आपको बता दें कि फिरोजाबाद के थाना लाइनपार क्षेत्र के गांव दतोजी खुर्द इलाके का बताया जा रहा है, जहां रविवार रात करीब साढ़े नौ बजे सतीश और बटेश्वरी चचेरे भाई के बीच खूनी संघर्ष हो गया, जिसमें सतीश पक्ष की तरफ से तीन लोग घायल हो गए हैं, जबकि बटेश्वरी के पक्ष से दो महिला सहित चार लोग घायल बताए जा रहे हैं। और इस खूनी संघर्ष में ही दोनों पक्षों की तरफ से कुल सात लोग घायल हैं। मौके पर पहुंची पुलिस द्वारा सभी घायलों को इलाज और मेडिकल के लिए जिला अस्पताल भेज दिया गया है और पुलिस मामले की जांच पड़ताल भी कर रही है। घटना के पीछे फैक्ट्री में काम करते समय हुई बताई जा रही है, वहीं कहा सुनी की रंजिश भी इसमें सामने आ रही है।
क्या बात हो गई थी, किस बात को लेकर झगड़ा हुआ था?
अरे इन्होंने फैक्ट्री में कुछ काम को लेकर झगड़ा हो गया था। वहाँ पे फैक्ट्री में जब घर जाके इनमें कुछ और बात हुई तो वो ज़्यादा हो गया और उसी फैक्ट्री के झगड़े को लेकर उसी में मारपीट हो गई इनमें।
कहाँ की बात है?
ये थाना लाइन पर दतौजी खुर्द की बात है
अच्छा, कितने लोग घायल हैं?
जी।
कितने?
गोरखपुर के पिपराइच क्षेत्र के ही गोदावरी मैरिज हॉल में फूड पॉइजनिंग का मामला सामने आया है। सी एम ओ डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने बताया कि घटना की सूचना मिलते ही तत्काल जिला अस्पताल और मेडिकल कॉलेज को अलर्ट कर दिया गया है। बारह एम्बुलेंस गाड़ियां लगाई गई हैं और खुद वो और डॉक्टर अबुज श्रीवास्तव जिला अस्पताल पर मौजूद हैं और यहां पर एक महिला आई हुई थी और उसकी स्थिति सामान्य है। सी एच सी बहराइच का ये डॉक्टर नंद कुमार को यहां पर लगाया गया है।
पिपराइच के किसी मैरिज हॉल में फूड पॉइजनिंग की सूचना है सर, क्या जानकारी मिल पाई है और क्या?
देखिए, रात में करीब साढ़े आठ बजे हमारे पास कुछ नागरिकों ने फ़ोन किया कि पिपराइच के किसी मैरिज हॉल में करीब वहाँ दूषित भोजन खा करके चालीस पचास लोग बीमार पड़ गए हैं। तत्काल जो है मैंने अपने चिकित्सा अधीक्षक को इन्फॉर्म किया, वहाँ पर जो चिकित्सकों की टीम थी वो पहुँच गई और हमारे एडिशनल सी एम ओ वहाँ पर पहुँच करके मैनेज करा रहे हैं। और इसी बीच में मैंने यहाँ पे जिला अस्पताल में जहाँ पे मैं स्वयं बैठा हूँ और मेडिकल कॉलेज में प्रिंसिपल साहब को मैंने अलर्ट मोड पर कर दिया, क्योंकि शादी बारात में कितनी संख्या हो सकती है अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन अभी तक यहाँ पर केवल एक महिला आई है, वो लगभग उनकी स्थिति नॉर्मल है।
चलिए रुक करते अगली खबर की ओर। कानपुर नजीराबाद थाना क्षेत्र के अंतर्गत दो पक्षों में जमकर पथराव हुआ है और हादसे में दो लोग घायल हो गए हैं। बता दें आपको कि सरकारी पाइपलाइन बिछाने के कारण पथराव होने का मामला संज्ञान में आया है और विवाद ज्यादा बढ़ता देख कानपुर पुलिस कमिश्नर समेत कई अधिकारी मौके पर पहुंचे और माहौल को शांत करवाया। फिलहाल आगे की कार्रवाई भी की जा रही है।
आज शाम को थाना नजीराबाद क्षेत्र के हर्षनगर में मामूली विवाद हो गया था। हर्षनगर में ही संतलाल का हाता नाम का एक स्थान है जहां पे कई सारे परिवार रहते हैं और इस जगह पे पानी की सप्लाई कई दिनों से बाधित चल रही थी। इस समस्या के समाधान हेतु जल विभाग द्वारा पाइपलाइन को जोड़ा जा रहा था, जिसमें एक पक्ष को ऐतराज था और इसी बात को लेकर दोनों पक्षों में अनावश्यक रूप से कहा सुनी हुई।
मांगलिक कार्यक्रम के साथ ही तीज त्योहारों का दौर भी लगातार जारी है, जिसके चलते आने वाले दिनों में ही होली और शब बारात का त्योहार है और त्योहार को अमन चैन और शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने के लिए श्रावस्ती जिला प्रशासन ने कमर कस ली है और जिलाधिकारी ने नेहा प्रकाश और पुलिस अधीक्षक प्राची सिंह ने बिरंगा कस्बे में भारी पुलिस बल के साथ फ्लैग मार्च निकाला है और लोगों को सुरक्षा का भरोसा दिलाया है। और इसके साथ ही जिले के सभी थाना क्षेत्र के थाना पुलिस द्वारा कस्बा और बाजारों में फ्लैग मार्च किया जा रहा है, जिससे लोगों को सुरक्षा का एहसास हो और पुलिस अधीक्षक प्राची सिंह के निर्देशन में सभी प्रकार की चुनौतियों से निपटने और समाज को सुरक्षित भयमुक्त वातावरण बनाने के लिए पुलिस लाइन में दंगा रोधी उपकरणों का अभ्यास पुलिसकर्मियों को कराया गया है और पुलिसकर्मियों को दंगा निरोधक उपकरणों के बारे में भी बारीकी से जानकारी प्रदान की गई है। और इसके साथ ही श्रावस्ती पुलिस लगातार patrolling, route march, flag march कर लोगों को सुरक्षा का एहसास दिलाया जा रहा है। महोबा के शहर कोतवाली के बिच्छू पहाड़िया में मौजूद काशीराम कॉलोनी में कमरे में युवक का शव बरामद किया गया है, जिसकी जानकारी स्थानीय लोगों ने पुलिस को दी है। गल्ला मंडी में पल्लेदारी का काम मृतक करता था और वहीं बीते दिनों शराब पीने के विवाद में युवक का पत्नी मायके चली गई थी, जिसको लेकर ही बता दें आपको युवक परेशान था। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच भी शुरू कर दी है।
हरदोई से खबर है, जहां हरदोई के पाली थाना क्षेत्र में पारिवारिक विवाद के कारण एक युवक को महिलाओं ने भारी बाजार में ही, यहाँ पे बता दें भारी बाजार में जमकर पीटा है। महिलाओं की पिटाई का ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। पाली के कहार कोला के रहने वाले सुनील पाठक की बहन तुलसा की शादी तेरह साल पहले बरेली के सुधीर मिश्रा के साथ हुई थी और करीब सात साल पहले पति पत्नी के बीच विवाद के बाद तुलसा ने पति और उसके परिजनों के खिलाफ दहेज एक्ट का मामला दर्ज कराया था और हाल ही में पति और पत्नी के बीच में समझौता हो गया और दोनों एक साथ रहने चाहते थे और इसका सुधीर मिश्रा के घर वालों ने विरोध किया। इसी बात को लेकर पहले भी कहा सुनी हो चुकी थी और वहीं इस मामले में एस पी दुर्गेश कुमार सिंह का कहना है कि पारिवारिक विवाद है, इसमें जांच की जा रही है, प्रार्थना पत्र लेकर ही अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी।
ये थाना पाली का प्रकरण है। जो वीडियो वायरल हुआ है इसमें सुनील पाठक हैं जो थाने पे चौकीदार हैं, और जो दूसरा पक्ष है जो महिलाएं हैं वो सुनील पाठक की बहन तुलसा की देवरानी और देवरानी की बहन है। यानी ये पारिवारिक विवाद है जिसमें पहले से दहेज उत्पीड़न का भी मुकदमा चल रहा था और तुलसा मिश्रा अपने पति के साथ पहले नहीं रह रही थी, अब रहना चाहती हैं। इसी बात को लेके इनके घर वालों को आपत्ति है।
उत्तर प्रदेश किसान कांग्रेस के बैनर तले जनपद झांसी के ब्लॉक गुरसराय के गांव छिरोरा बुजुर्ग के विकास मोहल्ला में विशाल किसान पंचायत हुई, जिसमें समस्याओं को लेकर किसान गरजे और पंचायत में आंदोलन की रणनीति बनाई गई। ग्राम छिछोरा बुजुर्ग का ही मोहल्ला विकास, जिसकी आबादी लगभग पंद्रह सौ है, जहां विकास दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है और पंचायत में दो हज़ार बाईस बर्बाद खरीफ फसल का मुआवजा बीमा जो है वो क्लेम, प्रधानमंत्री सम्मान निधि, वृद्धा पेंशन, विकलांग पेंशन, रोड और निर्माण विद्युत की समस्या है और ग्रामीणों ने जर्जर तारों को बदलवाने की मांग की। पंचायत में किसानों ने चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि साहबरी के ही फसल खेतों में बोई थी और इसको लेकर फसल पककर तैयार हो गई है, कटाई शुरू हो गई है। अब अपनी उपज को लेकर बेचने के लिए चना, मटर, राई की फसलों को लेकर मंडी में जा रहे हैं तो उपज का दाम घट जाने से हमारी लागत नहीं निकल रही है। पंचायत में किसानों ने सरकार से मांग की है कि चना, मटर, राई की फसलों को एस एस पी के आधार पर खरीदा जाए और इसके साथ ही अगर ऐसा नहीं होता है तो मेहनत लागत और इसके साथ ही निकलेगी नहीं और सरकार को इस बारे में तत्काल सोचना चाहिए।
जनपद झांसी ब्लॉक गुरसराय का ये छिरौरा गांव है जिसका मोहल्ला विकास है। ये विकास का मोहल्ला जिसकी आबादी लगभग हजार बारह सौ है, जो सरकारी योजनाओं से कोसों दूर है।
यहाँ आज उत्तर प्रदेश किसान कांग्रेस के बैनर तले पंचायत हो रही है। किसानों की पीड़ा सुनी गई है। किसानों का कहना है कि दो हज़ार बाईस में केंद्र सरकार ने किसानों की आय दुगनी करने के वादे किए थे। दो हज़ार बाईस निकल गया, दो हज़ार तेईस है और यहाँ पर आमदनी का कोई अता पता नहीं है। यहाँ पर किसानों की खेतों की लागत दुगनी हो गई, महंगाई दुगनी हो गई, जहाँ किसान परेशान है। रबी फसल का सीजन है, किसानों के खेतों में चना, मटर, राई की फसलें कट रही हैं।
मऊरानीपुर कोतवाली के अंतर्गत आने वाले ग्राम बमोरी सोहागी में एक पचास वर्षीय व्यक्ति के द्वारा अपने खेत पर पेड़ के सहारे फांसी लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली है। घटना की जानकारी मिलने पर परिजनों में कोहराम मच गया है और जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि ग्राम बमोरी सोहागी निवासी शीतल टुन्ना, उम्र जिसकी पचास साल बताई जा रही है, जो कि रात में ही खाना खाकर खेत की रखवाली के लिए निकला था, लेकिन सुबह जब खेत पर कटाई करने के लिए मजदूर पहुंचे तो उन्होंने शीतल का शव पेड़ पर लटकता हुआ देखा और तत्काल ही घटना की जानकारी ग्राम प्रधान सहित पुलिस को दी गई और घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंचे चौकी प्रभारी रानीपुर पंकज मिश्रा ने कार्रवाई शुरू की और साथ ही घटना की जानकारी भी दी गई है। तो मौके पर पहुंचे फॉरेंसिक टीम ने भी जांच पड़ताल शुरू कर दी है। उन्नाव के सदर कोतवाली क्षेत्र के जिला अस्पताल में खड़ी एम्बुलेंस में भीषण आग लग गई और जिला अस्पताल के अंदर बर्न यूनिट के पास खड़ी एम्बुलेंस धू धू करके जलने लगी, जिसके बाद ही आपको बता दें कि एम्बुलेंस जलकर राख हो गई और वहीं मौके पर पहुंचे फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने फिलहाल आग पर काबू पा लिया है। शेरकोट के मोहल्ला विरथला निवासी मुकेश रस्तोगी के पुत्र सक्षम रस्तोगी उम्र करीब बीस वर्ष अपने एक साथी के साथ ही बाइक से जा रहे थे और इस दौरान ही नेशनल हाईवे चौहत्तर पर उनकी बाइक अनियंत्रित होने से सड़क पर गिर गई, जिसमें बाइक चालक सक्षम गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। आनन फानन में एम्बुलेंस द्वारा अस्पताल ले जाते समय घायल युवक सक्षम ने दम तोड़ दिया, दूसरा घायल हो गया है। खबर सुनकर परिवार में कोहराम मच गया है। फिलहाल इस Bulletin में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए।